Hello friends, welcome back to my channel Rasoi Ki Duniya. आज हम बनाएंगे फ़िश करी। तो चलिए देखते हैं फ़िश करी के इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या लगेंगे इसमें। इसके लिए हमने डेढ़ के जी रोहू फ़िश लिया है। फ़िश को हमने अच्छी तरह क्लीन करके मैरिनेट कर दिया है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। ये मस्टर्ड ऑयल है और इसमें हम फ़िश को डालेंगे और इसे डीप फ्राई करेंगे। इसे हमने आधा घंटा पहले ही मैरिनेट कर दिया था, जिसमें हमने हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट और लेमन जूस मिलाया है और थोड़ा सा नमक मिलाया है और इसे 30 मिनट के लिए रख दिया था। फ़िश बहुत जल्दी कुक हो जाती है, तो अब हम क्या करेंगे, फ़िश को पलट लेंगे क्योंकि एक साइड ये हो चुकी है, तब हम इसे पलट लेंगे। फ्लेम को हमने फुल रखा है क्योंकि फ्लेम को अगर लो रखेंगे तो फ़िश इसमें क्रिस्पी होने की बजाय टूटने लगेंगी, तो फ्लेम को हाई रखना है। इस तरह सारे पीसेस को हम फ्लिप कर लेंगे। अगर आपको और करारी चाहिए या कुरकुरी चाहिए तो आप इनको और भी थोड़ी देर छोड़ सकते हैं। तो दूसरे साइड भी हम क्रिस्पी होने तक पकाएंगे। दोस्तों, जब तक फ़िश कुक हो रही है आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा। दोस्तों, अगर फ़िश को आपको ग्रेवी में नहीं खानी है, ऐसे ही खानी है, कुरकुरी सूखी ऐसे ही खानी है, तो आप मैरिनेशन के समय चावल का आटा और थोड़ा सा बेसन ऐड कर सकते हैं। इससे मछलियाँ और भी कुरकुरी और टेस्टी होंगी। दूसरी तरफ के पीसेस भी कुरकुरे हो चुके हैं, तो हम इन्हें एक बार और पलट लेते हैं ताकि वापस से पहली साइड क्रिस्पी हो जाए। ये पीसेस कुक हो चुके हैं, इन्हें हम आपको एक बार दिखा देते हैं। ये देखिए, एक टूथपिक है, ये देखिए कितनी आसानी से इसके अंदर चला गया, मतलब फिशेस हमारी अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और सारे पीसेस को इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे। तो हम आपसे मिलते हैं सारे पीसेस फ्राई करने के बाद। सारे पीसेस हमारे फ्राई हो चुके हैं, तो अब हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हमने चार बड़े प्याज कट किए हैं बड़े-बड़े टुकड़ों में, और ये थोड़ी सी लहसुन की कलियां छील कर ले ली हैं। दो टेबल स्पून हमने ये सरसों के दाने लिए हैं और डेढ़ इंच अदरक का ये टुकड़ा लिया है, इसे हमने काट लिया है। सरसों के दाने आप पीले वाले भी ले सकते हैं, आप उसकी जगह राई भी ले सकते हैं। और ये दो टमाटर हमने काट ली हैं और सबको हम एक साथ ग्राइंड करेंगे।
आप चाहें तो दूसरी कढ़ाई ले लें या सेम कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल गरम करेंगे आप, या जो ऑयल आप पसंद करते हैं वो ले लेंगे। जीरा डाल देंगे, मस्टर्ड सीड डाल देंगे, बे लीफ ले लेंगे और फिर हम प्याज डाल के इसे सौते करेंगे। फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे, हाई नहीं करेंगे, नहीं तो प्याज जल जाएंगे। हमें इसे ब्राउन होने तक पकाना है। ये हमने थोड़ी सी हरी मिर्च काट के डाल दें, आप चाहें तो सूखी लाल मिर्च भी काट के डाल सकते हैं। प्याज लगभग ब्राउन हो चुके हैं तो जो मसाले हमने प्याज के पेस्ट बनाए थे प्याज टमाटर के, वो इसमें हम डाल देंगे। इसमें प्याज, टमाटर, सरसों, अदरक और लहसुन है और इसे हम स्लो फ्लेम पे भुनेंगे। अक्सर हमें सरसों के दाने पीसने में मुश्किल होती है, वो जल्दी पिसते नहीं हैं। इसके लिए हमें पहले से सरसों के दानों को सोख करके छोड़ देना चाहिए या फिर उनके पाउडर बना के छोड़ देना चाहिए और बाद में हमें प्याज के साथ उन्हें ब्लेंड कर लेना चाहिए। ये धनिया पाउडर हमने डाल दिया, दो से ढाई चम्मच, चम्मच छोटा वाला है, टीस्पून है, तो ढाई चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया और दो चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और एक टीस्पून हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर सभी सब्जियों में ज़रूर डालें या फिर वे नॉन वेज बना रहे हो तो उसमें ज़रूर डालें। हल्दी हमारी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो एक चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल दिया और थोड़ा सा आप चाहें तो गरम मसाला डाल सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग हमने पहले नहीं डाली थी, तेल में ये जल जाता है, तो इस समय हम हींग डालेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा समझ में आएगा। और गरम मसाला ऑप्शनल है, आपका मन हो तो डालें, आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। स्लो फ्लेम पे इसे भुनेंगे, कम से कम 10 से 12 मिनट तक हमें इसे भुनना है। मसाले भुनने के बीच में हम इसमें सॉल्ट डाल देंगे। सॉल्ट आप उतना ही डालें जितना आपको ग्रेवी की ज़रूरत हो, जो भी सॉल्ट खाते हो उसी हिसाब से आप सॉल्ट डालेंगे। फ़िश हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसमें ओमेगा थ्री पाया जाता है, ये डाइजेस्ट भी जल्दी होती है और हमारे आँखों के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो कभी-कभार फ़िश ज़रूर खाएं। मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं, हमने इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाला है इसलिए तेल नहीं छोड़ रहे हैं और मसाले अच्छी तरह भुन चुके हैं। तो हम इसमें गुनगुना पानी डालेंगे। पानी आप उतना ही डालेंगे जितनी आपको नीड हो। अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और बॉयल आने तक हाई ही रहने देंगे और इसे कवर कर देते हैं। जब बॉयल आने लगे तो हमें फ्लेम को लो कर देना है। ग्रेवी को पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। तब हम इसमें फ़िश को डाल के दो मिनट और पकाएंगे। दो मिनट हो गया है, गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब आप इसे रोटी या चावल किसी भी चीज़ के साथ गर्मा-गर्म परोसें और खाएं। Thanks for watching.